Hello and welcome to all of you in geography class. हम लोग बात कर रहे थे हमारी पिछली क्लासेस के अंदर मानव प्रजातियों पर, जिसके अंतर्गत हम लोगों ने ये जाना था कि मानव प्रजातियों का संबंध जाति से नहीं है, बल्कि इसका अर्थ मनुष्य की जीव वैज्ञानिक बनावट से है। अर्थात मनुष्य का जो बाह्य स्वरूप है वो किस रूप में है, उस आधार पर विश्व को कुछ प्रमुख, विश्व के समस्त मानव समुदाय को कुछ प्रमुख वर्गों के अंतर्गत बांटा गया है और वो वर्ग के रूप, वो वर्ग का रूप ही मानव प्रजाति के रूप में जाना जाता है। तो हमने पिछली क्लास के अंदर बात की थी कि विश्व की जो कौन-कौन सी मानव प्रजातियाँ हैं, उनकी शारीरिक विशेषताएँ क्या हैं और वो कहाँ-कहाँ पर पाई जाती हैं, उनके बारे में हमने यहाँ पर चर्चा की थी। आज हम बात करते हैं भारत में पाई जाने वाली मानव प्रजातियों के बारे में। तो हम जानते हैं सबसे पहले कि भारत जो है वो विविधताओं वाला देश है। यहाँ की जो प्रजातियों की जो मुख्य विशेषता रही है कि यहाँ पर आने वाली जितनी भी सभी प्रजातियाँ रही हैं वो यहाँ पर स्थायी रूप से बस गई हैं, जिनमें परस्पर वैवाहिक संबंधों के कारण मिश्रित मानव प्रजातियाँ अस्तित्व में आई है, जिसके कारण से यहाँ वर्तमान में प्रजातीय वर्ग को स्पष्ट करना एक बहुत ही मुश्किल कार्य है, बहुत ही दुष्कर कार्य है, क्योंकि प्रजाति वर्ग इतना आपस में मिक्स हो चुका है कि विशेषताएँ हमें पहचानना है, उसके आधार पर हम उनको अलग-अलग वर्गीकरण में करें, ये अपने आप में एक बहुत ही दुर्लभ हो जाता है, बहुत मुश्किल कार्य हो जाता है। फिर भी मानव शास्त्रियों ने बहुत अधिक प्रयास किए हैं। इनमें Risley, Hayden, Hutton, B S Guha आदि विद्वान प्रमुख हैं। इन विद्वानों ने <coughs> भारत के अंदर निवास करने वाले समस्त मानव समुदाय को विभिन्न प्रजातियों में बांटने का प्रयास भी किया है। सर्वप्रथम रिजले ने 1901 में भारतीय जनगणना में प्रजातियों का वर्गीकरण किया, लेकिन उनके वर्गीकरण का मुख्य आधार भाषा थी, शारीरिक लक्षण नहीं, इसलिए उनके वर्गीकरण को अस्वीकार कर दिया गया। और 1931 की जनगणना रिपोर्ट में बी एस गुहा ने भारतीय प्रजातियों का वर्गीकरण किया है, जिसे सामान्यतः वर्तमान में भी स्वीकार किया जाता है। अर्थात हम आज जिस विषय पर यहाँ पर चर्चा कर रहे हैं, भारत में पाई जाने वाली मानव प्रजातियों पर, तो उसका जो हमारा आधार है वो है 1931 की जनगणना रिपोर्ट के अंदर डॉक्टर बी एस गुहा का वर्गीकरण। अर्थात बी एस गुहा ने 1931 में भारत में निवास करने वाली मानव प्रजातियों को जिन वर्गों में बांटा है, उसी के बारे में हम आज यहाँ पर बात कर रहे हैं। यहाँ पर हम देखते हैं कि इनका जो वर्गीकरण है वो किस प्रकार रहा है कि इन्होंने अपना एक लेख लिखा था, जनसंख्या में प्रजातीय तत्व। इस लेख में उन्होंने भारतीय प्रजातियों को छह तो मुख्य वर्गों और आठ उपवर्गों में बांटा है। यहाँ पर हमें ये ध्यान रखनी है कि इन्होंने भारतीय प्रजातियों को छह मुख्य वर्गों में और आठ उपवर्गों के अंतर्गत बांटा है। ये जो छह मुख्य वर्ग हैं, इन छह मुख्य वर्गों के अंतर्गत शामिल हैं। इनमें सबसे पहले आता है निग्रिटो, दूसरे नंबर पर आता है आद्य ऑस्ट्रेलाइड या पूर्व द्रविड़, तीसरे नंबर पर आता है मंगोलाइड। फिर मंगोलाइड को इन्होंने दो उपवर्गों में बांटा है, आद्य मंगोलाइड और तिब्बती मंगोलाइड। फिर चौथा वर्ग आता है वो है भूमध्य सागरीय। भूमध्य सागरीय को इन्होंने तीन उपवर्गों में बांटा है, आद्य भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागरीय और पूर्वी प्रजाति। इसी प्रकार पांचवा जो मुख्य वर्ग है वो है पश्चिमी चौड़े सिर वाले एल्पोड या एल्पोडिनेरिक। इसे इन्होंने तीन वर्गों में बांटा है, तीन उपवर्गों के अंदर एल्पिनाइड, डिनेरिक और आर्मिनाइड। और छठा जो मुख्य वर्ग है वो है नार्डिक। इस प्रकार हम देख सकते हैं कि निग्रिटो, आद्य ऑस्ट्रेलाइड या पूर्व द्राविड़, मंगोलाइड, भूमध्य सागरीय, पश्चिमी चौड़े सिर वाले या एल्पोडिनेरिक और नार्डिक, इन छह मुख्य वर्गों के अंदर और इनमें से मंगोलाइड, भूमध्य सागरीय और एल्पोडिनेरिक के अंतर्गत बांटते हुए इन्होंने आठ उपवर्गों के अंतर्गत बांटा है। हम अब आज यहाँ पर यही बात करते हैं कि ये जो प्रजातियाँ हैं इनकी विशेषताएँ क्या-क्या हैं और ये सामान्यतः कहाँ-कहाँ पर पाई जाती हैं, इन पर हम चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर निग्रिटो प्रजाति पर। ये जो निग्रिटो प्रजाति है ये किस किस रूप में और कहाँ कहाँ पर हमें देखने को मिलती है, तो इसके बारे में हम बात करते हैं सबसे पहले, और वो है निग्रिटो प्रजाति पर। ये जो प्रजाति है ये सबसे पहले भारत में आई। इस प्रजाति के लोग छोटे कद के, इनका रंग गहरा, चपटी नाक, मोटे होंठ और घुंघराले बालों से ये पहचाने जाते हैं। ये जो हैं ये सामान्यतः राजमहल की पहाड़ियों और अंडमान निकोबार द्वीप समूह में ये मुख्य रूप से निवास करते हैं। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हमें दिखाई देते हैं ये दिखाई देते हैं निग्रिटो। <coughs> दूसरे नंबर पर जो आए हैं भारत के अंदर प्रजाति वो है आद्य ऑस्ट्रेलाइड। ये भारत में आने वाली दूसरी प्रजाति थी। भारत की वर्तमान जो जनजातियाँ हैं उन जनजातियों में इस प्रजाति का अंश सर्वाधिक माना जाता है। इन्हें भूमध्य सागरीय प्रजाति के साथ सिंधु सभ्यता का निर्माणकर्ता माना जाता है और इस प्रजाति का प्रतिनिधित्व करने वाले जो जनजातीय समूह हैं उनके अंतर्गत उरांव, मुंडा, कोल, संथाल, भील, ये जो जनजातीय समूह हैं जो कि भारत के इन विभिन्न राज्यों के अंदर यहाँ पर निवास करते हैं, इन राज्यों में निवास करने वाले ये <clears throat> जनजातीय समुदाय आद्य ऑस्ट्रेलाइड प्रजाति के अंतर्गत माना जाता है।
इसी प्रकार से तीसरे नंबर पर जो प्रजाति भारत में आई है वो है मंगोलाइड। मंगोलाइड जो प्रजाति है ये मुख्य रूप में सिक्किम, पूर्वोत्तर राज्यों, लद्दाख आदि में केंद्रित है। इनका उत्पत्ति स्थान चीन और मंगोलिया को माना जाता है और इसे दो उपवर्गों के अंतर्गत बांटा गया है, आद्य मंगोलाइड और तिब्बती मंगोलाइड। अब जो ये आद्य मंगोलाइड हैं ये हिमालय की निचली पट्टी में निवास करते हैं और असम तथा म्यांमार सीमा पर रहने वाली जो जनजातियाँ हैं वो इनका प्रतिनिधित्व करती हैं। वहीं तिब्बती मंगोलाइड सिक्किम और भूटान के अंतर्गत निवास करते हैं। इस प्रजाति ने भारत के अंदर सामूहिक घरों की प्रथा, सीढ़ीनुमा खेत और दूध का उपयोग इस प्रजाति की देन माना जाता है। इसी प्रकार चौथी जो प्रजाति भारत में आई वो है भूमध्य सागरीय। गुहा ने बताया कि यह प्रजाति दक्षिण पश्चिम एशिया से ईसा से 3000 से 2000 वर्ष पूर्व भारत के अंदर प्रवेश किया और जब ये भारत में प्रवेश किया तो ये उच्च स्तरीय सभ्यता के साथ भारत में आए और इन्हें <clears throat> Hindu धर्म के आरंभिक स्वरूप का संवाहक माना जाता है। इस प्रजाति के लोगों में त्वचा का रंग हल्का भूरा, इनका सिर लंबा, लहरदार बाल आदि शारीरिक विशेषताएँ पाई जाती हैं और इन्हें तीन उपवर्गों के अंतर्गत बांटा गया है, आद्य भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागरीय और पूर्वी भूमध्य सागरीय। ये जो आद्य भूमध्य सागरीय हैं ये सर्वप्रथम नवपाषाण युग के अंदर उत्तरी भारत में आए। यहाँ पर इन्होंने प्रारंभिक कृषि संबंधी गतिविधियों को प्रारंभ किया और बाद में ये दक्षिण भारत की ओर प्रवास कर गए। तमिल और तेलुगु ब्राह्मण इस प्रजाति का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसका दूसरा उपवर्ग है वो है भूमध्य सागरीय। तो सिंधु घाटी सभ्यता के प्रारंभकर्ता इसी वर्ग को माना गया है। जम्मू कश्मीर, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, इनमें यह मुख्य रूप से निवास करते हैं। त्वचा का रंग हल्का भूरा, लहरदार बाल, मध्यम कद, सिर लंबा इनकी प्रमुख शारीरिक विशेषताएँ मानी जाती हैं। फिर तीसरा उपवर्ग है इसका वो है पूर्वी भूमध्य सागरीय। ये अधिकांशतः पंजाब, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में निवास करते हैं। पुनर्जन्म, पूजा प्रथा, धान कपास की खेती, ब्रह्मांड की उत्पत्ति के सिद्धांत, चंद्रमा की गति से तिथि का परिकलन इस प्रजाति की देन माना जाता है। इसके बाद जो अगला वर्ग आता है, मुख्य वर्ग, वो है पश्चिमी चौड़े सिर वाले या एल्पोडिनेरिक। इनका जो मूल स्थान है वो मध्य एशिया माना जाता है। ये यूरोप से विभिन्न चरणों में भारत आए। इस आधार पर इन्हें तीन वर्गों में बांटा गया है, एल्पिनाइड, डिनेरिक और आर्मीनाइड। एल्पिनाइड जो है ये प्रजाति यूरोप के आल्प्स पर्वतीय क्षेत्र से भारत में आई। ये मुख्यतः गुजरात, महाराष्ट्र और पश्चिम बंगाल में निवास करती है। वहीं डिनेरिक दक्षिण आल्प्स क्षेत्र से भारत में आई। इसका निवास स्थान केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में माना जाता है। वहीं आर्मीनाइड जो है ये भारत में कम संख्या में है और महाराष्ट्र के पारसी और बंगाल के कायस्थ इसी वर्ग के माने जाते हैं।
और जो सबसे अंत में प्रजाति भारत में आई वो है नार्डिक प्रजाति। ये प्रजाति सबसे अंत में भारत में आई और वर्तमान समय में इस प्रजाति के लोगों की अधिकतम संख्या पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग में जो सवर्ण वर्ग है उसके अंतर्गत पाई जाती है। तो इस प्रकार जो विभिन्न प्रजातियाँ हैं उनका वर्गीकरण बी एस गुहा ने किया गया है। और अब हम यहाँ पर ये देखते हैं कि इस भारत के मानचित्र में जो जो विभिन्न क्षेत्र हैं ये कहाँ पर किस प्रकार से हमें इसके अंतर्गत दिखाई देते हैं। इसके अंतर्गत यदि हम देखते हैं तो एक नंबर जहाँ पर हमने मेंशन किया है ये यहाँ पर हमें निग्रिटो प्रजाति का क्षेत्र दिखाई देता है। वहीं जहाँ पर हम दो नंबर क्षेत्र को इंगित करते हैं वहाँ पर ये जो दो नंबर का क्षेत्र है यहाँ पर हमें आद्य ऑस्ट्रेलाइड और निग्रिटो प्रजाति जो है वो यहाँ पर दिखाई देती है। इसी प्रकार तीन नंबर का जो क्षेत्र है वो हमें इस क्षेत्र के अंतर्गत दिखाई देता है। ये जो हमारा भाग है दक्षिण भारत का, यहाँ पर हमें तीन नंबर पर अर्थात आद्य भूमध्य सागरीय, आद्य ऑस्ट्रेलाइड और एल्पोडिनेरिक प्रजाति हमें यहाँ पर दिखाई देती है। इसके साथ साथ ही यदि हम बात करें यहाँ पर तो ये जो क्षेत्र हम यहाँ पर देखते हैं हम मानचित्र के अंतर्गत, हम इस प्रकार से एक बार पहले इन सभी प्रजातियों से संबंधित हम मानचित्र बना लेते हैं कि कौन सी प्रजाति सामान्यतः किस क्षेत्र के अंतर्गत हमें दिखाई देती है, वो बात हम यहाँ पर जानकारी ले लेते हैं। फिर उसके बाद हम इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। ये इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि भारत के विभिन्न क्षेत्रों में जहाँ जहाँ पर हमने ये क्षेत्र प्रदर्शित किए हैं वहाँ पर हमें इस प्रकार की प्रजाति जो है वो मुख्य रूप से निवास करती हुई दिखलाई देती है। तो इस प्रकार से हम देख सकते हैं कि जहाँ पर हमने इस मानचित्र के अंदर एक नंबर से जो भाग दर्शाया हुआ है वहाँ पर निग्रिटो प्रजाति का निवास हमें देखने को मिलता है। वहीं जहाँ पर हमने दो नंबर दर्शाया हुआ है वहाँ पर आद्य ऑस्ट्रेलाइड और निग्रिडो निग्रिटो प्रजाति जो है ये हमें निवास करती हुई दिखलाई देती है, जो कि हमें मानचित्र के अंदर इस प्रकार से प्रदर्शित हो रही है। तीसरे नंबर का जो अर्थ है, तीन नंबर जो मानचित्र में प्रदर्शित है वो आद्य भूमध्य सागरीय, आद्य ऑस्ट्रेलाइड और एल्पोडिनेरिक प्रजाति के निवास स्थान को दर्शाता है। वहीं चार अंक जो है वो एल्पोडिनेरिक पूर्वी प्रजाति और भूमध्य सागरीय इन प्रजातियों के निवास क्षेत्र को प्रदर्शित कर रहा है। इसके साथ साथ ही पाँच नंबर का जो अंक है वो आद्य भूमध्य सागरीय, भूमध्य सागरीय और एल्पोडिनेरिक इसको प्रदर्शित कर रहा है। वहीं छह नंबर का अंक भूमध्य सागरीय पूर्वी प्रजाति और नार्डिक को यहाँ पर ये स्पष्ट कर रहा है।
इसी प्रकार सात नंबर जो है वो सात का अंक पूर्वी प्रजाति और तिब्बती मंगोलाइड को प्रदर्शित कर रहा है। वहीं आठ का जो अंक है वो तिब्बती मंगोलाइड और आद्य मंगोलाइड को प्रदर्शित कर रहा है और नौ का अंक आद्य मंगोलाइड को प्रदर्शित कर रहा है। तो इस प्रकार से हमने इस प्रजाति का भारत के मानचित्र में उनका वर्गीकरण देखा कि भारत के अंदर सामान्यतः जो मानव समुदाय निवास करता है वो किन किन प्रजातियों के रूप में यहाँ पर पाया जाता है। लेकिन अब वर्तमान में नए सिद्धांत के अनुसार ऐसा माना जाने लगा है कि भारत के अंदर प्रजातियाँ बाहर से नहीं आई हैं, भारत में प्रजातियाँ मूल रूप से अब यहाँ की ही निवासी मानी गई हैं, जिसके भी अब धीरे धीरे प्रमाण हमें यहाँ पर प्राप्त हो रहे हैं। तो इस रूप में ये जो वर्गीकरण है, ये वर्गीकरण हमने डॉक्टर बी एस गुहा के अनुसार बात की है और उन्होंने भारत में मानव प्रजातियों के बारे में जो बात बतलाया, बतलाई, वो उसके बारे में हमने आज यहाँ पर जानकारी प्राप्त की है। Thank you thank you very much.